नमस्कार दोस्तों, मैं यश गौतम, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं Tally Prime में ग्रुप क्रिएट करना। दोस्तों हमारे Tally Prime में ऑलरेडी बहुत सारे ग्रुप्स पहले से ही बने हुए होते हैं, लेकिन हमें ऐसी क्या ज़रूरत पड़ती है जो कि हमें अलग से ग्रुप क्रिएट करने पड़ते हैं। मैं इस शीट के माध्यम से आपको समझाने वाला हूं, जो आपका ग्रुपिंग का कॉन्सेप्ट है वो आज इस वीडियो में क्लियर होने वाला है। तो दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यदि आपने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को भी लाइक कर दीजिए ऐसी बेनिफिशियल वीडियोस के लिए। तो दोस्तों चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम आ गए हैं टैली पर, और ग्रुप क्रिएट करने के लिए हमें जाना है क्रिएट पर। ठीक है, एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद पहले ही इसमें अकाउंटिंग मास्टर्स है और इसमें पहले ही ऑप्शन है ग्रुप्स। ठीक है, इस पर एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद अब हम यहाँ से अपना ग्रुप क्रिएट कर सकते हैं। उससे पहले मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ और समझाना चाहता हूँ। जैसे कि हमारे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के ग्रुप्स जब हम क्रिएट करेंगे तो किस वजह से हमें ग्रुप क्रिएट करने की आवश्यकता होती है। ठीक है, तो मैं आपको समझाता हूँ। सबसे पहले देखिए, जैसे इंश्योरेंस हो गया, ये क्या है हमारा एक्सपेंसेस। तो ऐसे में क्या होता है, कुछ लोग इंश्योरेंस को अलग-अलग नामों से इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में दिखाते हैं। ठीक है, एक्सपेंसेस में दिखाते हैं, जैसे कि इंश्योरेंस हो गया, इंश्योरेंस चार्ज हो गया, इंश्योरेंस एक्सपेंसेस हो गया, ठीक है, या व्हीकल इंश्योरेंस एक्सपेंसेस हो गया। तो अलग-अलग नामों से हमें कभी भी ऐसे नहीं दिखाना चाहिए। यदि हम ऐसे दिखाएंगे तो हमारे बहुत सारे हमारे एक्सपेंसेस हो जाएंगे। ठीक है, उनकी ग्रुपिंग करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक ग्रुप बनाएंगे। ठीक है, ग्रुप क्या बनाएंगे, इंश्योरेंस एक्सपेंसेस के नाम से। जैसे कि इसमें चार खर्चे अलग-अलग दिखाए हुए हैं, इंश्योरेंस, इंश्योरेंस चार्जेस, ठीक है, insurance expenses, vehicle insurance expenses. तो हमें ऐसे कभी भी अलग-अलग नहीं दिखाना चाहिए। ठीक है, इसके लिए एक ग्रुप हम क्रिएट करेंगे, किस नाम से, इंश्योरेंस। ठीक है, यहाँ पर नाम में जो ग्रुप आप क्रिएट कर रहे हैं उसका नाम आ जाएगा। मैं इसमें ग्रुप का नाम डालता हूँ इंश्योरेंस एक्सपेंसेस। तो हम यहाँ पर एक ग्रुप बना रहे हैं इंश्योरेंस एक्सपेंसेस के नाम से। अंडर ग्रुपिंग, जैसे कि मैंने आपको बताया है, हमारे पहले से ही बहुत सारे ग्रुप्स होते हैं। तो आप जो ये देख रहे हैं ये सभी ग्रुप्स हैं। ठीक है, सभी के सभी ग्रुप्स हैं ये हमारे। अब ये जो इंश्योरेंस एक्सपेंसेस है तो अंडर जो हम रखेंगे वो रखेंगे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के। किसके, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के। ठीक है, क्योंकि हमारा इंश्योरेंस जो एक्सपेंसेस होता है वो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में आता है। ठीक है, तो इनडायरेक्ट जो एक्सपेंसेस है हमारा ग्रुप है ये। ठीक है, तो हमने क्या किया है, ग्रुप के अंदर ही एक ग्रुप बनाया है।
ठीक है, जो कि हमारा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस ग्रुप था, ठीक है, इसके अंदर एक ग्रुप हम बना रहे हैं इंश्योरेंस एक्सपेंसेस के नाम से। अब जितने भी हमारे ये एक्सपेंसेस होंगे अलग अलग, ठीक है, जैसे insurance, insurance charge, insurance expenses, vehicle insurance expenses, तो हम क्या करेंगे, वो सभी अंडर जो आएगा वो आएगा इंश्योरेंस एक्सपेंसेस के, ठीक है। फिर हमें इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में नहीं डालना, फिर हमें कौन से ग्रुप में डालना है, इंश्योरेंस एक्सपेंसेस में, क्योंकि इंश्योरेंस एक्सपेंसेस हमारा पहले से ही इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में के अंडर आ गया है। फिर उसके बाद इसमें है group behaves like a sub ledger, ठीक है, यदि आप इसे येस करना चाहते हैं तो येस कर सकते हैं, अदरवाइज इसे नो रखेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद net debit credit balance for reporting, ठीक है, यदि आप चाहते हैं नेट डेबिट क्रेडिट बैलेंस के लिए तो आप इसे येस कर सकते हैं, ठीक है, मैं इसे नो ही रखता हूँ। फिर उसके बाद है used for calculation for example taxes, discount for sale, invoice entries, ठीक है, आप इसे येस करना चाहें तो येस कर सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद है method of allocate when used in purchase invoice, set alter TDS details, ठीक है, तो आप इसे चाहे तो कर सकते हैं, जैसे कि इसमें क्वांटिटी वैल्यू इसमें दी हुई है। फिर उसके बाद है सेट अल्टर डिटेल्स, तो इसे येस करना चाहे तो कर सकते हैं, ठीक है। मैं सभी को यहाँ पर नो रखता हूँ, सिर्फ मैं आपको सिखा रहा हूँ ग्रुपिंग किस लिए की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर इसे हम यस कर देंगे और ये हमारा ग्रुप क्रिएट हो गया है। कौन सा, पहला वाला ग्रुप वन। तो ग्रुप वन के लिए हमने कौन सा ग्रुप क्रिएट किया था, इंश्योरेंस एक्सपेंसेस, ठीक है, जो कि insurance, insurance charges, insurance expenses, vehicle insurance expenses के जो लेजर हैं वो अंडर ग्रुपिंग किसके आएंगे, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के बजाय किस में आ जाएंगे, इंश्योरेंस एक्सपेंसेस में। क्लियर। अब उसके बाद दूसरा जो ग्रुप है हमारा, अब जैसे मान लीजिए फ्रेट है, ठीक है, आरसीएम फ्रेट अट्ठारह परसेंट इनवर्ड फ्रेट चार्जेस। तो यदि आपका फ्रेट अलग अलग रेट पर है, ठीक है, अलग अलग नाम से है आपके काफ़ी सारे, तो आपको इसमें एक ग्रुप बनाना है, ठीक है, इनवर्ड है तो फ्रेट इनवर्ड के नाम से, और फ्रेट आउटवर्ड है तो फ्रेट आउटवर्ड के नाम से, ठीक है। तो हमारा है इसमें फ्रेट इनवर्ड। सपोज that हमने यहाँ पर तीन लेजर बनाए हैं, फ्रेट आरसीएम, फ्रेट अट्ठारह परसेंट, इनवर्ड फ्रेट चार्जेस। तो ये हमें लेजर तो बनाने हैं, लेकिन हम इसके लिए एक अलग से ग्रुप क्रिएट कर देंगे, ठीक है, किस नाम से, फ्रेट इनवर्ड। तो यहाँ पर नाम में आ जाएगा फ्रेट इनवर्ड, ठीक है। अब ये जो अंडर आएगा ये आएगा हमारा डायरेक्ट एक्सपेंसेस के, ठीक है। जो फ्रेट आउटवर्ड होता है वो किस में आता है, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के, तो ये किस में आ जाएगा, डायरेक्ट एक्सपेंसेस में, ठीक है। इसे हम सेव कर देंगे।
जो हमारा आउटवर्ड होता है, फ्रेट आउटवर्ड, वो किस में आता है, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में। तो अब है हमारा ग्रुप थ्री, इसमें है interest on TCS late fee, ठीक है, interest on loan, interest on vehicle loan, ठीक है। इसमें अलग अलग यदि आपके ऐसे कुछ लेजर हैं तो वो आपको अलग अलग दिखाने की ज़रूरत नहीं है। इसके लिए हम कौन सा ग्रुप क्रिएट करेंगे, इसके लिए करेंगे हम इंटरेस्ट पेड के नाम से, ठीक है। हमने ग्रुप का नाम इंटरेस्ट पेड, ठीक है, टाइप कर दिया है। अब ये जो अंडर आएगा ये किसके आएगा, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के, ठीक है। अब हमारे जो interest on TCS, interest on loan, interest on vehicle loan, ये सभी के लेजर किसके अंडर आएंगे, इंटरेस्ट पेड के, ठीक है। इसको हम सेव कर देंगे। अब उसके बाद ग्रुप फोर, अब जैसे मान लीजिए आपका वाटर बिल है और आपकी अलग अलग ब्रांच है, ठीक है, तो आपको उस कंडीशन में क्या करना है। अब जैसे इसमें water bill, water bill for Gaya room, water bill M to M Gurugram, water expenses ESIC, water expenses, मतलब अलग अलग नामों से वाटर को दिखाया गया है एक्सपेंसेस को। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हम एक ग्रुप क्रिएट करेंगे। यदि ज़रूरत है तो, यदि ज़रूरत है तो आपको एक ग्रुप क्रिएट कर सकते हैं, जिससे कि आपको पता रहे आपके वाटर के जो एक्सपेंसेस हैं ये अलग अलग इस इस जगह पर हमने खर्च किए हैं, ठीक है। अदरवाइज़ आपको ग्रुप करने की भी ज़रूरत नहीं है, बस एक ही ग्रुप बनाइए, क्या, वाटर एक्सपेंसेस के नाम से, वो सभी उसमें आ सकते हैं। तो इसमें यदि आपको ज़रूरत है तो आप इसमें एक ग्रुप बना सकते हैं और उसके अंदर हम लेज़र दिखा सकते हैं। अब जैसे कि हम यहाँ पर ग्रुप बनाएंगे नाम में वाटर एक्सपेंसेस। अब ये किसके अंडर आएगा, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के ही, ठीक है। अब इसको हम सेव करते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। फिर उसके बाद ग्रुप फाइव, अब जैसे मान लीजिए प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी है एट the rate five percent, मतलब फाइव परसेंट वाली है, प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी है एक बारह परसेंट वाली, या आप अलग अलग इसमें प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी में दिखाते हैं। तो वैसे आपको दिखाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, बस आपको एक ही लेज़र बनाना प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी का, और जो भी जितने भी परसेंट की होगी जो भी होगी आपको उसमें डाल लेनी है। लेकिन यदि आप चाहते हैं तो इसके लिए एक ही यहाँ पर ग्रुप बनाएंगे प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी के नाम से, और जो लेजर क्रिएट करेंगे अंडर ग्रुपिंग किसको रखेंगे, printing and stationery at the rate five percent, printing and stationery at the rate twelve percent. तो यहाँ पर हम ग्रुप क्रिएट करेंगे, ठीक है, प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी के नाम से। अंडर ग्रुपिंग किसके रखेंगे, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के। अब इसको हम सेव कर देंगे।
अब उसके बाद है Group 6। अब इसमें जैसे रेंट है, guest house rent Muzaffarnagar, rent Patna, rent Patna new, rent reimbursement, room rent Gaya, room rent GLD site, यानी कि आपने काफ़ी जगहों पर रूम का रेंट पे किया है, ठीक है। तो वैसे आपको अलग-अलग दिखाने की ज़रूरत नहीं है लेज़र को, आप एक में ही दिखा सकते हैं। यदि आपको ज़रूरत पड़े तो आपको एक इसके लिए एक ग्रुप क्रिएट करना है रेंट एक्सपेंसेस के नाम से, और अंडर जो रखेंगे वो रखेंगे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, ठीक है। अब इसको हम सेव कर देंगे। अब उसके बाद अब है बैलेंस शीट ग्रुप, ठीक है। अब जैसे हमारा टीडीएस ऑन प्रोफेशनल हो गया, टीडीएस ऑन कॉन्ट्रैक्टर हो गया, टीडीएस काटा है किसका, प्रोफेशनल्स का, कॉन्ट्रैक्टर का, या इसके अलावा भी हो सकता है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, हमें एक ग्रुप बनाना है, ठीक है। वैसे टीडीएस किसके अंडर आता है, ड्यूटी एंड टैक्सेस के, ठीक है। तो इनको अलग-अलग दिखाने की ज़रूरत नहीं है। आप क्या करें, आप एक ग्रुप बनाएं टीडीएस के नाम से, और टीडीएस किसके अंडर आएगा, ड्यूटी एंड टैक्सेस के। अब ये हमारा TDS on professional under grouping किस में आएगा लेजर, वो आएगा टीडीएस के, और टीडीएस किसके अंडर है, ड्यूटी एंड टैक्सेस के। अब हमें यदि हम लेजर बनाएंगे टीडीएस ऑन प्रोफेशनल का, तो अंडर ग्रुपिंग किसको रखेंगे, ड्यूटी एंड टैक्सेस को नहीं बल्कि टीडीएस को। अब इस ग्रुप को हम सेव कर देंगे। अब उसके बाद है Group 8। अब जैसे मान लीजिए एचडीएफसी बैंक लोन है, पीएनबी बैंक लोन है, ठीक है, या अदर आपने कोई बैंक लोन लिया हुआ है, ठीक है। तो ये क्या होता है हमारा, किसी भी बैंकिंग संस्था से लिया हुआ लोन हमारा कौन सा होता है, सिक्योर्ड लोन। तो हमें ये किस में डालना है, सिक्योर्ड लोन में, जो कि हमारा पहले से ही इसमें सिक्योर्ड लोन बना हुआ होगा, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे सिक्योर्ड लोन और अनसिक्योर्ड लोन इसमें पहले से ही ग्रुप बने हुए हैं, ठीक है। तो आपको अलग-अलग बनाने की ज़रूरत नहीं है, आप इसमें डाल सकते हैं। अब उसके बाद Group 8, जैसे राहुल आहूजा से आपने लोन लिया है, अमित मिश्रा से लिया है, सुरेश कुमार शर्मा से लिया है, ठीक है, या इसके अलावा भी कोई अन्य पर्सन हो सकता है बैंकिंग संस्था को छोड़कर इंडिविजुअली, ठीक है। तो ये कौन सा होता है हमारा अनसिक्योर्ड लोन। ये जो लेज़र है वो अंडर ग्रुपिंग जो आएंगे वो आएंगे अनसिक्योर्ड लोन के, जो कि इसमें पहले से ही हमारा अनसिक्योर्ड लोन बना हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हैं ग्रुप, ठीक है। तो ये बनाने की हमें ज़रूरत नहीं होगी। अब बात करते हैं हम salary payable, EPF payable, ESIC payable, electricity payable या कोई भी एक्सपेंसेस हमारा पेबल है। ये आपको करंट लायबिलिटी में अलग-अलग दिखाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि इसके लिए आप एक ग्रुप क्रिएट कर सकते हैं। किस नाम से, वो मैं अभी आपको बता देता हूँ। वो कर सकते हैं आप एक्सपेंसेस एक्सपेंसेस पेबल के नाम से आप ग्रुप क्रिएट कर सकते हैं और ये किस में आएगा, करंट लायबिलिटी में। जैसे हमारे सैलरी पेबल हैं, ईपीएफ पेबल हैं या जितने भी खर्चे हैं वो अंडर ग्रुपिंग किसके आएंगे, एक्सपेंसेस पेबल के, करंट लायबिलिटी में नहीं आएंगे। ग्रुप 9, ठीक है, तो इसमें आपने इन्वेस्टमेंट की हुई है किसमें, म्यूचुअल फंड में। जैसे कि एल एन टी म्यूचुअल फंड में आपने इन्वेस्टमेंट की हुई है, टाटा म्यूचुअल फंड में आपने इन्वेस्टमेंट की हुई है, रिलायंस में की हुई है, या इसके अलावा भी अन्य हो सकते हैं, ठीक है। तो उस कंडीशन में आपको एक ग्रुप बनाना है किस नाम से, म्यूचुअल फंड के नाम से, ठीक है। अंडर जो आएगा वो किसका आएगा, इन्वेस्टमेंट के, ठीक है। अब ये जो अलग-अलग आपने म्यूचुअल फंड खरीदे हुए हैं, ठीक है, इन्वेस्टमेंट जो की हुई है, जब ये लेजर क्रिएट करेंगे तो अंडर ग्रुपिंग किसके आएगा, म्यूचुअल फंड्स के, ठीक है। तो ये इन्वेस्टमेंट ग्रुप में ये म्यूचुअल फंड दिखाई देगा और इसके अंदर ये वाले लेजर दिखाई देंगे, एंटी म्यूचुअल फंड्स, ठीक है, जिसके भी आपने इन्वेस्टमेंट की हुई है म्यूचुअल फंड में। अब उसके बाद है group 10, PNB bank FD, HDFC bank FD या एसबीआई बैंक एफडी, यानी कि आपने एफडी की हुई है अलग-अलग बैंक से, ठीक है। तो उसको आपको इन्वेस्टमेंट ग्रुप में अलग-अलग दिखाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आपको एक ग्रुप क्रिएट करना है किसमें, बैंक एफडी के नाम से, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ इसमें, पहले इसको हम सेव कर देंगे ग्रुप को, बैंक एफडी, ठीक है। ये भी हमारे किस में आएगा, इन्वेस्टमेंट में। अब ये जो हमारे लेजर क्रिएट होंगे ये अंडर ग्रुपिंग किसके रखने हैं, बैंक एफडी के, ठीक है। बैंक एफडी अंडर ग्रुपिंग किसमें, इन्वेस्टमेंट के, यानी कि इन्वेस्टमेंट के अंदर बैंक एफडी दिखाई देगा, फिर उसके अंदर ये तीन लेजर दिखाई देंगे। ग्रुपिंग करने का ये बेनिफिट होता है। अब उसके बाद है ग्रुप 11, कंपनी एम्प्लॉयज़ लोन या आउटसाइड लोन। हमने एम्प्लॉयज़ को लोन दिया हुआ है, ठीक है, काफ़ी सारे एम्प्लॉयज़ हैं जिनको लोन दिया हुआ है या एडवांस दी हुई है सैलरी, ठीक है। तो उस कंडीशन में हम एक अलग ग्रुप क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है, एम्प्लॉयज़ लोन के नाम से, ठीक है। आउटसाइड लोन दिया हुआ है तो हम अदर लोन्स के नाम से एक लेजर क्रिएट कर सकते हैं और उसके अंदर उसमें लेजर आ जाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको ग्रुपिंग करना समझ में आ गया होगा। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जो बताएं। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दें और इस वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।